बहुत स्वागत है अप सबीका आपके साथ मैं पल्लवी रवीन्र सिंग्ग आयोध्य में आज से अनुस्ठान की शुरुआत होने जा रही है आज से प्राण प्रतिष्ठा कारकरम की शुरुआत होगी रामलला की प्राण प्रतिष्ठा में 6 दिन और बाकी रहे गए हैं और इसके लिए प्राश्चित पूजा से कारक्रम की शुरुआत की जा रही है ऐसी जानकारी है सुबा साड़े नौ बजे से शुरू होगी प्राश्चित पूजा और 121 ब्राम्वन इसकी शुरुवात करेंगे तो आयोध्या में रामलला के प्रतिष्ठा के लिए कांटडाउन शुरू हो चुका है आज ये आयोध्या में पूजन विधी शुरू हो जाएगी चंपतराय ने बताया था कि 18 जनरी को रामलला की प्रतिमा जो शामल रंकी बनाई गई है वो मंदिर में रखी जाएगी रामलला की प्रतिमा का वज़न तकरीबन 200 किलो होगा आज से 21 जनरी तक पूजन कारी किया जाएगा 22 जनरी को 12 बचकर 20 मिनट पर प्राणपतिस्ठा सुरू होगी तो आज से 22 जनरी को बारा बचकर 20 मिनट पर प्राणपतिस्ठा शुरू हो जाएगी तो अज में आज से अनुस्ठान शुरू हो चुका है सब की नजरह इसी बात पर टिक यू है ति राम लाला की जो प्राम प्रफिस्टा होगी उसको लेकर के आकर किस तरीके की तैयारिया हैं और अज़ाई